नमस्कार, आज बहुती टेस्टी चटनी बनाएंगे, जिसे आप इडली के साथ, उत्पम के साथ, दोसा के साथ खा सकते हैं, रोटी पराटे के भी साथ खा सकते हैं, या मुंपली और नारियल का होगा, इसके लिए एक कफ मुंपली को लेकर अच्छा भून लेंगे, धनिया का पत्ती लेंगे, अच्छा दो कर लेंगे, अब जो मुंपली है, उतका छिलका निकाल कर मुंपली को मिक्सर जार में डालेंगे, धनिया पत्ती को भी मैंने डाला था, अब चार चम्मच के करीब नारियल का बुरादा डालेंगे, आप साबुत नारियल भी डाल सक कच्चा वाला अब अध्रक कत्टुकडा एक इंच डाल देंगे कट करके डालेंगे दो हरी मिर्ट तोड़के डाल देंगे इन सबको डालने के बाowned , हाप निम्बू का रस डालेंगे हापNIMBOU काफी रसीला है , इसलिए मैंने हाफ डाला है, इसका बीज निकाल कर डालेंगे, आप इसमें स्वादा नुसार नमक डाल देंगे, नमक आप अपने स्वाद के साब से ज़्यादा या कम डाल सकते हैं, अब इसमें एक दो चम्मच के करीब पानी डाल कर इसे पीस लेंगे, अच्छा दरदरा प इसमें जितना आपको पतला या गाढ़ा रखना हो, उस हिसाब से आप पानी मिला दें, बहुत ही टेस्टी चटनी यह बनेगा, अब इसमें छोका लगाएंगे, इसके लिए छोका पैन गरम करेंगे, में रिफाइंड ओयल थोड़ा गरम कर लेंगे, वन टीस्पुन सरसो क दाने तरका लेंगे, बहुत ही अच्छा तरकने देंगे, जब यह तरक जाएगा तो थोड़ा कड़ी पत्ता डाल देंगे, अब इसमें एक लाल मिच तोड़कर डालेंगे, इससे स्वाद बहुत ही अच्छा बढ़ जाएगा, अब इसको अच्छा पका लेंगे, जब और टेस्टी चटनी बनेगा इसे आप दोसा इडली उत्पम किसी के भी साथ खा सकते हैं या आप रोठी पराठे के भी साथ खा सकते हैं बहुत ही टेस्टी लगता है राइस दाल के भी साथ खा सकते हैं इसे मैंने उत्पम के साथ इडली के साथ बनाया था